हाई बाइबरीवन वेलकम बैक तू मैं यूटूब चैनल ब्रेंस्टोब विद दीपर वर्मा तो टोडें वी डिस्केस अबॉट अन्टोनियम तो चलिए आज सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं रूट वर्ड से देखें यहांपे इरूट वर्ड लिख्या है है हैं एक आप हैश्कल एक आशाल ऑन उडे भी बोल सकते हैं देखिये मूठ स要ढ़ सकते हैं यह को होसले न और दर्पा इंग्लिश में क्या बोलते हैं तो देखें यहां पर क्या करना है हमें बेसिक अभी इस फियर यानि दर्ण से रिलेटेड हमें आज क्या सीखने हैं हमीं सीखने हैं एंटोनेमिन स्विनोनियां तो सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करों इस रूट वर्ड के बारे में देखें इस रूट वर्ड का इहां पर मीनि यह हुआ यह वा मैं या ऑनकरि सबस्करिश हमने वाला है कि जब जब जिस जिस word में इस root word का use हो रहा होगा तो उस word का कही न कही meaning किस से रिल्ट होने वाला है हमारा fear से या फिर doubt से रिल्ट होने वाला है तो अगर मैं इसके synonym and antonym की बात करता हूँ तो सबसे पहले हमें जरूरी होता है कि हम किसी भी particular word का जिसका भी हम synonym या फिर antonym सीखने के लिए जा रहे हैं तो उसका antonym में synonym सीखने से पहले हमको Hindi में ये जरूरी होता है कि उस particular word का synonym हो या फिर हो antonym Hindi में क्या हो सकते हैं तभी हम English में synonym फिर antonym बना सकते हैं देखिए students, मैं आपको last class में यह बताया था, कि तो synonym होता है, वो basically होता है, एक particular word का similar, जिसका meaning एक particular word क्या हो similar हो, या फिर उसका meaning उस particular word क्या हो नियरेस्टो, कैसे, देखिए जैसे महा लेजिए, आज मुझे फिर्द क्या बनाना है, synonym बनाना है, ठीक है, तो आप मुझे बत यह इसके नियरेस्ट होगा ना, तो we will call it the synonym of this word, अगर मैं आप से माल करू, भयानक, ठीक है, जो भयानक word है, वो भी किस से related है, द्रस से related है, या फिर मैं कह सकता हो कि, इसका meaning, इसके meaning से क्या है, नियरेस्ट है, और जो गो नियरेस्ट होता है, इसके meaning से क्या है, नियरेस् जो कि ड्रावना होता है, बहानक होता है, या फिर जिसको देखके हमें डर लगता है, वो basically क्या होता है, बदसूरत भी होता है, तो जो भी बदसूरत होगा, वो क्या है, उसका meaning, इसमाट के nearest है, तो हम बदसूरत को भी क्या हो लगी है, हाँ पे synonym, आप मुझे मताईए, ज जो object है, जो person, basically, बदसूरत होगा, उसको भी होगा, और भी होगा, और भी होगा, और द्रावना देखकर हमें डर भी लगेगा, और जिससे हमें basically डर लगने वाला है, ठीक है, उससे basically हम लोग क्या करेंगे, हेट करेंगे, या नि गरना करेंगे, तो that's why it will also be called the synonym of this word, right, it is इसके लिए है, अगर मैं बात करता हूँ antonym की, तो मैंने आपको last class में ये भी बतायाता है, कि antonym का मतलब होता है, the opposite meaning of particular word, right, तो आप मुझे बताईए, ड्रावना, भ्हाना, बद, सुरदयाफी, घरना, इसपाले, इनका antonym रहने की निका opposite क्या होजकता है, इनका opposite basically सु सुंदर होगा, वो प्यारा भी होगा, जो प्यारा होगा, सुंदर होगा, वो बेजिलिक क्या होगा, आकर्शक होगा, अच्छा होगा, या फिर सुहाना होगा, तो देखें students, हमने एक particular word को, उसका एक root word सीखा है, ठीक है, और root word से, उसका meaning क्या निकल का है, यहाँ पर fear, right, अब देखें, फिर से related हमने synonym भी हाँ पर सीखा है, क्या हो सकता है, और उससे related जो antonym है, हमने वो भी सीखा है कि क्या हो सकता है, अब suppose कीजिए, कि जिस भी word बे इस हाइड, इस हाइड, इस हाइड, यह वर्ड से यूज हो रहे होंगे, या फिर मैं यह कह सकतो कि जिस भी word इनका touch आएगा, touch आने से मतलब यह होता है, कि हो सकता है, इस वाले word के एक दो लेटर उस वर्ड में उस हो, तो उस word का meaning कहिना के डर से related होगा, इतरा समझे मारा है, तो देखी, इसी की बेस बेर, मैं इस हापे एक word frame करता हूँ, मैंने हापे word frame किया, H I D E O U S and this word was frame in 13th century, यानि कि सबसे पहले, इस root word को use करते हुए, यह वाला जो word है, इसको frame किया गया, basically 13th century में, तो देखे students, मैं आपको last class में बताया था, कि जिस भी word class में O U S start होता है, ठीके, उस word को हम बोलते हैं, हापर adjective, तो मैंने हापर लिख दिया, adjective, is it clear, अब देखे, हमने यह भी सीखा है last class में, कि अगर मुझे adjective के help से, अगर add up रहना होता है, तो हमें basically क्या रहना होता है, इस adjective के last में, हमें ly add करना होता है, तो कैसा add कर सकते हम, तो मैंने हमें इसको क्या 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 होता है, इसको हम क्या होता है, add word, is it clear, अगर मैं इसका नव रहना चाहूं, तो मैंने आपको बताया है, कि अगर मैं adjective के last में, n-e-s-s add करता हूं, कैसे, जैसे मैंने आपको लिखा, h-i-d-e-o-u-s-n-e-s-s, hideousness, तो उस word को basically हम क्या भूलते हैं, noun, और मैंने आपको last class में ये भी बताया था, कि जिस word class में, y होता है, simply y होता है, उसको भी हम क्या भूलते है, noun, जैसे, मैंने इसका एक noun गोर बना सकता हूं, h-i-d-e-o-s-i-t-y, देखे, class में y आ रहा है, तो ये क्या होता है, यहां पर noun, तो देखे, student से, मैंने क्या किया, मैंने केवल और केवल एक root word को land किया, ठीक है, और उसके help से, मैंने क्या किया, 1, 2, 3, 4, मैंने यहां पर क्या क्या, forward frame कर लिए, आप मुझे बताइए, जिस भी वड़ी class में always होता है, उसको क्या होता है, और मुझे पता है, कि adjective basically क्या करता है, adjective basically किसी भी noun, pronoun की quality को show करता है, तो अगर मैं आपसे पूछू, कि यहां पर h-i-d-e-o-u-s, इसका meaning यहां पर क्या हो सकता है, तो आप मुझे बोलेंगे, ड्रावना, डर, भयाना, क्या हो सकता है, खुद सोच के बताईगे है, तो देखें यहां पर, यहां पर, यह है basically adjective, और adjective इसका हो सकता है, ड्रावना, यहां फिर भयाना, क्यों, क्यों भी यह show कर रहा है, किसी भी particular object, यह फिर एक person की quality को, अगर मैं आपसे बात करूँ, h-i-d-e-o-u-s-l-y, इसका मीनी यहां पर क्या हो सकता है, तो मैंना तो आपको last class से बताया था, कि एड़र का मीनी होता है, किसी भी काम को करने का manner, यहां फिर धन, तो मैं ही हमें बोल सकता हूँ, कि ड्रावने तरीके से, अगर मैं आपसे ब बताये कि नाउन क्या होता है, जिसको मैं देख सकते हैं, या फिर खील कर सकते हैं, तो आप मुझे बताये, इन सभी के सभी वर्ड में से, ऐसा कौन सा वर्ड हो सकता है, कि इसको आप फिल कर सकते हैं, तो कही ना कहीं, h-i-d-e-o-u-s-n-e-s-s, इसका मीनी होगा, यहां प ठीक है, क्योंगे हम दर को फिल कर सकते हैं, अगर देखें, अगर देखा जाए, तो यहां पर जो ड्रावना लिखा हुआ है, ड्रावना भी हम देख तो सकते हैं, और मैं आपसे लास्ट क्लास में बोला था, कि that which can't be seen or fed by us, that is called noun, तो हम कह सकते हैं, एक तरीके से, कि ड्रा वाले बर्ड का होगा, वही मिनिक इस नीचे वाले बर्ड का भी होने वाला है, ठीक है, इस इत प्लेट मैं समझे मारा है आपको, तो अब हम बात करते हैं, बेसिकली, इस पर्टिकुलर बर्ड का, यानगी, H-I-D-E-O-U-S, यानगी, जो मैंने आपने यह वर्ड लिखा है इसा सीनोनिम क्या हो सकता है, और अंडरोनिम क्या हो सकता है, लेकिन दिखें स्टुेट से, मैं पर इक बात अरो बताने जा रहा हूँ, देखें जो आपने एकशाम में सीनोनिम में इंटरोनिम आते हैं, झापden इस बेसे toothpick कि यह मैं, आपको तो अगर मेल बड़ यहां पर एड्जक्टिव है और आपसे अग्जामने सीनोनियम या फिर एंटोनियम पूछते इस प्रटिबल बड़ का तो उसका सीनोनियम या उसी सेम फॉर्म में होना चाहिए यानिकि अगर यह वाला वर्ड एड्जक्टिक की फॉर्म में होना चाहिए अगर मालेजी यह वाला वर्ड अगर नाउन की फॉर्म में लिखा रहता तो उसका अंसर भी नाउन की फॉर्म में होना चाहिए क्योंकि कभी-कभी examiner आपको confused करने के लिए क्या करता है वो mean word तो देता है noun लेकिन उसके options में एक adjective होगा एक adverb होगा एक होगा basically verb तो आपको क्या करना है आपको same combination यहां पर choose करना है तो आएए हम सबसे पहले बात करते है synonym के बारे में तो यहां पर synonym में मैंने यहां पर एक word लिखा मैं यहां पर लिखता हूँ ugly u-g-ly ugly अगली कह मतलब होता है बद सूरत इसका मतलब क्या होता है यहां पर बद सूरत तो हम क्या सकते हैं यह क्या होगा यहाँ पर इसका synonym तो अगर मैं आप से बूछू कि अगली यहां पर क्या होगा यह बेसिवली यहां पर होगा एड्जेक्टिव वाइं वाइं विपोस्ट इपीज क्वालिफाई इस वर्ड यालिग क्या पता रहा है तो देखिए हम इसके डिफेंट डिफेंट इसको फो में करते हैं मुझे प लेकिन देखिए हैं जब भी हम एलवाई ऐड्ड करेंगे सब्सक्राइब तो हम यहां पर वाई को रिमूव करगे हैं यहां पर क्या आड्ड करने वाले हैं अगर लेगे यहां पर बनाने के लिए मुझे क्या पर ना पड़ेगा इस वर्ड में क्या करना पड़ेगा अब अगली नेस तो मैं इसकैन बहुत है नोम अगर मैं बात करूं से तो एक बात याद के रखिये कि जिस भी word class में fy use होता है उस word को हम बोलते हैं हापे word ठीक है अगर मैं आपसे पूछो कि इस word का मतलब क्या हो सकता है तो यह तो activity को represent कर रहा है तो इसका मतलब होगा बदसूरत बनाना ठीक है यहां पर इसका मतलब क्या होगा तो आप क्या कहेंगे बंसूरत तरीके से यह यहां फिर इसका मतलब होंगा बंसूरत ठीक है Dawna यहांपे क्या होने वाला यहांब होने वाला है ठीके है f r i g s t f u अगर मैं आप से बात करूं इसका नौन क्या हो सकता है तो इसका नौन बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा इस को एड़ करना होगा तो मैंने हपे लिखा अखर एफ यू एल ये अंई घ्रट फुलनेस और यह करता मेरा यह यह पर मेरा नौन के अगर मैं आप से बात करूं किसका वर्थ क्या हो सकता है किसका वर्थ हो सकता है एफ आर आई तो देखे स्टुएंट से आप जैसे जैसे इस वे बरकॉप करते चले जाएगे तो देखे अब हम नेस्ट वर्ड के बारे में बात करते हैं अगर आपने नॉट नहीं किया तो नॉट कर लिए इसको अब जैसे में माल लिजिए मैंने अपर यह नेस्ट वर्ड लिखा रहे हैं गासली यानि की जी एच एस टी एल वाई ठीक है गासली तो यह एड़र की हो सकता है तो नॉट बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा जी एच एस टी एल आई आई एस एस गासली नैस ठीक है यह क्या बन जाएगा मेरा हापर नाव में इस इट क्लिए नेस्ट वर्ड हेर में आपसे बात करूं तो नेस्ट वर्ड हमारे हापे होता है फियर्स एफ आई उए और शींदिश्क अंचलब भी क्या होता है ब्यानक मैंने आपे मैंशन किया यह ज़ए जीए अब आप फुसट राइं किजिए इस ट्रेंट देखने यह तो है क्या बन सकता है इसका एडन trip बन शकता है advisor एर, c-e-l-y, it would be add-her, ठीक है, राइट, क्योंकि देखे, it is very simple, हमें बता है कि जिसभी वर्ड के last में हम ly add करते हैं, यानि कि जिस भी वर्ड इन असेंस हमेशा है, it would be adjective, यानि कि हमेशा यह वर्ड होना चाहिए हमारा adjective, तो इसका अगर मैं आपसे नौं की बात करूं, तो न noun, f-i-e-r, यालिकी, n-e-s-r, c-e, fierceness, यह होगा यहां पर हमारा noun, अगर मैं बात सुरूर कि इसका वर्ड क्या हो सकता है, तो वर्ड इसका बनेगा, f-i-e-r, c-e, n-fiercen, चीक है, यह होगा हमारा वर्ड, type understood, तो आप इसको हैंट वर्ड नोट करते चलिए, अभी हम और सिनोनियो के बारें बात करने वाले हैं, तो देखे, स्टुएंट से नेस्ट वर्ड आता है हमारा, यहां पर ओफुल, a-w-f-u-l, ओफुल, ठीक है, देखे, ओफुल जो है, ओफुल का मुतलब होता है, ड्राव रहा यहां पर, तो मैंने यहां पर इसको लिखा है, ड्रावना, तो अगर मैं आपसे बात करूं, इसको हम क्या बोलने वाले हैं पर, एड्यक्टिव, अगर मैं इसके एड्वर्ड की बात करूं, तो क्या ड़ना है, आपको, ओफुली, a-w-f-u-ll, ओफुली, ठीक है, इसको हम क्या बोलने यहां पर एड्वर्ड, तो देखिए, इसका नॉम होने वाला है, ओफुल्नेस, a-w-f-u-l-n-e-s-s, ओफुल्नेस, यह तो होगा हमारे हैं पर नॉम, और यह होगा हमारे हैं पर एड्वर्ड, लेकिन इसको यहां पर इसको कोई भी वर्ब नहीं बन पाएगा, यह आपको और देखिए, इसको बना सकते हैं, अड्वर्ड बना सकते हैं, लेकिन वहां पर उस वर्ड का कोई भी वर्ब नहीं बन पाएगा, जैसे कि यह बढ़ाता है हमारा ओफुल्न, तो अबर मैं नेस्ट वर्ड की बात करूँ, नेस्ट वर्ड आता है, हमारे हैं पर देट अगर मैं आपसे बात करूं कि इस तरह नाउन क्या बना है तो नाउन नाने के लिए आपको सिंपली क्या करना है यानिकि डेट फुल नैस तो अब देखें मैं सीधा जो की में बड़ है उसके बारें बात करने जा रहा हूं तो नेस्ट वर्ड हमारा हो सकता है और ये इसका यंदि इसका यह उतलब क्या होता है रहागर नेस्ट अगरा गुद मैं बात करूं तो नेस्ट वर्ड हमारा आता है ग्रीं जी आर आई सीग देखे जोगी वर्डिक पारे आपने कहीं अगरी सुना होगा कि जैसे माय लिज्जी अगराब आप और किसी की डैथ के नियू सुनते हैं तो इस दिम साइब दर जाते हैं तो वही डर क्या होता है इस वर्ड का स्थिंड स्थे एंग बात करते हैं नेस वट आता है लोट सम सो इस बर होता है लोट सम ठीक है यह होता है इसका मिलनी होता है गळणा इसको जाने की जिसी लोग समदों कि नास बड़ाता है और पी आप अपी आज पॉप्स लाइट का उतलब होता है लाइट का उतलब तो होता है पसंद करना या कि किसी की तरह है और पॉप्स बोलते हैं शब को ठीक है दूश्ब की तरह दिखें और हमें पता है कि जब भी कोई शव के तरह लिखता है वो कि आपने बेसे लिए डाड़ वोडी होती है और डाड़ लगता है तो that's why it would be called the synonym of this word एक word और आता है यहां पर मैं इसको दब कर देता हूं करें नेस्ट वरद आना आता है यहां पर कैड़िरस चीए डी ए वी ए आर ओ यू एस कैड़िरस चैड़िरस का मतलब होता है शव जैसा जैसा तो अरे श्टरेंट्स के आपसे बात करता हूं कि कैडागरेस को हम क्या बोलने वाले हाप एड्यक्तिव नाउन एडवर्ब या फिर वर्ब तो देखे नहीं मुझे पता है कि लास्ट में हापर क्या उज़ग है ओ यूज़ग है और इस्टिव कर दफे वहाथ होता क्ते में रिपल साह स्रत मुझा कि मुझत यहां पर तो अगर मैं आप से दूझत which we call the adjective